फ्लू से मौत भी हो चुकी है, जिसके बाद Hisar में भी स्वास्थ्य विभाग ने कमर कस ली है और अपनी तैयारी तेज कर दी है। Hisar के डेप्यूटी सिविल सर्जन और स्वाइन फ्लू मामलों के नोडल ऑफिसर ने बताया है कि स्वास्थ्य विभाग ने पूरे इंतजाम किए हुए हैं।
अगर आप लंबे समय से बुखार से संक्रमित है और आपके कफ में ब्लड आता है तो जरा सावधान हो जाइए। दरअसल हरियाणा के कुछ इलाकों में एक बार फिर से स्वाइन फ्लू ने दस्तक दे दी है। Hisar की ही अगर बात करी जाए तो Hisar में भी चार मामले फिलहाल एक्टिव है। साथ ही साथ एक भिवानी के केस में आ, मौत का मामला भी सामने आया है। क्या कुछ ये पूरा मामला है और किस तरह से एहतियात बरतने की जरूरत है, तमाम पहलुओं पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ Hisar के deputy civil surgeon doctor Subhash Khatreja मौजूद है, उनसे बातचीत कर लेते हैं। खतरेजा साहब, अगर स्वाइन फ्लू की बात करी जाए, अब तक कितने केसेस सामने आए हैं, कितने के सैंपल लिए गए हैं सर?
जी, हमने जनवरी में 38 सैंपल लिए हैं, उसमें से चार पॉजिटिव आए हैं, दो इसमें Hisar के हैं और बाकी दो आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट है। आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट में एक पेशेंट की डेथ भी हो गई है। स्वाइन फ्लू के जो मैं लक्षण बता रहा हूँ उसमें बुखार तेजी से आता है, खांसी, गला खराब, बदन दर्द, सिर दर्द, सांस लेने में कठिनाई, उल्टियाँ, दस्त और ब्लड आता है कफ में।
तो बचाव के क्या तरीके हो सकते हैं और पेशेंट को क्या कुछ ख्याल रखना चाहिए?
जी, ऐसे कोई भी मरीज जो हमारे गवर्नमेंट में या प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, उनका सैंपल हमारे पास आता है और हम उन सैंपल को अग्रोहा मेडिकल कॉलेज में चेक कराते हैं। तो ऐसे जो भी संक्रमित मरीज होते हैं स्वाइन फ्लू यानी एच वन एन वन, जो एक मौसमी फ्लू जैसा ही होता है और एक से दूसरे को फैलता है, इसमें जो भी है खांसी या छींकते समय रुमाल, टिश्यू पेपर, भीड़ में नहीं जाना, दूरी बनानी है और ऐसे जो भी मरीज होते हैं उनको पौष्टिक आहार, इम्यूनिटी बूस्टर्स, पानी ज़्यादा पीना, अच्छे से सोना, नींद अच्छे से लेना, भीड़ वाली जगह में जाने से बचना है। ऐसे जो भी सैंपल्स हम अग्रोहा मेडिकल कॉलेज में चेक कराते हैं। और ऐसे जो मरीज जो हॉस्पिटल में एडमिट ही होते हैं, जिनकी उम्र थोड़ी ज़्यादा होती है, लंग्स में इन्फेक्शन आ जाता है, उनका हम एक्सरे देखते हैं और एक्सरे के बाद फिर उनको हम एक एच वन एन वन की टेस्टिंग भी कराते हैं।
जिस तरह से आप लक्षण बता रहे हैं ये एक तरह से कोविड से मिलते जुलते हैं, लेकिन अगर इसके प्रभाव की बात कर ली जाए, मसलन क्या ये मौसम के साथ ही चली जाएगी, मसलन जैसे ही सर्दियां जाएगी तो स्वाइन फ्लू का प्रकोप कम हो जाएगा या अभी खतरा रहेगा सर?
खतरा तो देखो रहता ही है। ऐसे जो मरीज जो हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं और लंबी बीमारी से परेशानी और एडमिट होते हैं, आईसीयू में होते हैं, सीसीयू में होते हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स में जो भी हमारे इस टाइप से मरीज होते हैं जिनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है, तो इन रोगों में, इन रोगी व्यक्तियों में ये संक्रमण फैल जाता है, उन्हीं से ये स्वस्थ आदमी में भी फैल सकता है।
कैमरा पर्सन राजेंद्र कुमार के साथ रोहित कुमार, जी मीडिया, Hisar.